कि नमस्कार दोस्तों विल्कम डिवाटफाई एंडी फन की क्या क्यूं और यदी मैं कमली स्खोल लिया आप उसे लोगोंगा एक बार फिर से सवक्त करता हूं और दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आप लोगोंगो गूगल पे अप्लिकेशन को यूज करना सिखा हूंगा क क्योंकि दोस्तों यहां पर मेरे पास काफी ऐसे कमेंट्स आ रहे थे हैं जहां पर मुझसे पूछा जा रहा था कि गूगल पेकेशरे कैसे एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसे भेजे जाते हैं कैसे जो हैं हम इलेक्रिसिटी बिल पेमेंट कर सकते हैं वाटर बि कौन सा option किस काम में आता है कौन सा बटन किस काम में आता है और कहां से क्या होता है तो सारी चैजर में आप लोगों को बताऊंगा और मैंने यूटूब पे चेक किया तो काफी कम ऐसे वीडियो जहां पर जो है गूगल पे एप्लिकेशन को यूज करने के बारे में बताया जा तो दोस्तो ऐसे ही बाके भी बहुत से कैसे क्योश्चन साही जो मुझे बहुत ही ज्यादा सीरियस लगे इनके ऊपर वीडियो बनाना चाहिए इसे वजह से मैं वीडियो बना रहा हूं जहां पर आपको फुल प्रोसेस यूज करना और साथी साथ जो है आप सभी लोगों क पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि दोस्तों आप सभी लोग भी जो है गूगल पे इंस्टोल कर लीजे उसके लिए आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वहां पर करके आप जो है गूगल पैप इंस्टोल कर सकते हूं और अगर आप अब इसके बाद में आप लोगों को एक यहां पर मोजुद एक बटन के बारे में बताने वाला हूं कि कौन सा ऑप सब्सक्रिया कर सकते हो दोस्तों चले शुरुआत करते हैं दोस्तों यहां पर आप सबसे पहले देख सकते हो अजे खोली है जो कि मेरे भाई का गूगल पै जरिए आप जो है बिना अपने कोई personal details share किये अपने दोस्ते किसी family member या किसी merchandise को जो है आप पे कर सकते हो यहाँ पे बीच में आपको tap करना है उसके बाद में अगर आपको पे करना है तो आप पे कीजे नीचे receive लेना है तो आप जो receive कर सकते हो ठीक है अब दोस्तों अगर यह अपने तरफैल एकन की फोई होगा यहाँ यह दिख रहे है उसके पहले नीचे चलते हैं और देख लेते है नीचे क्या है तो उसके बारे ऊंच हो लोगों बताऊंगा अब दोस्तों यहां पर आपको दिख रहे होंगे बिजनेस तो दोस्तों यहां पर वैं सर्विस दिखाए देगी जिन सर्विस का आप जो है अभी तक यूज कर चुके हो जैसे कि मान लेजिए हमने बिल पेमेंट किया हमारे एलेक्टरिसिटी का तो यहा सोलाओ सर्वाद में नीचे आते तो रिवाड आपको दिखता है तो रिवाड में आप जितनी भी पैसे अरन करच चुके होते हो यह से अप λोगों को दिखा देता है उसके अज़ेश्टा बगल मैं आपको ओफरस दिखा देता है जो कि यहाँ बहुत वीडियो बनाता रहता हूं यहां पर अभी जितने भी scratch card यहां पर देख रहे हो इन सभी के वीडियो जो है मैंने बना दिया है अगर आप इन वीडियो को देखना चाहते हो तो जो है तो सारे चीजह यहां पे आप लोगों को दिख जाएगी तो दोस्तों यह हो गई आपके transaction पीछे चल लेते हैं उसके बाद में दोस्तों यहां पर को तेज मोड के जरिये transaction करी होगी यानिकि यह तेज मोड के जो कि मैंने आपको बताया तो इसके जरिये अगर आपको तेज मो आपको दिखाएगा इन्वाइटे फ्रेंड इस पर क्लिक करके आप जो है अपने दोस्तों को इन्वाइट कर सकते हो तो दोस्तों यह तो हो गए नीचे के सारे टूल्स यहां पर मैंने आपको बता दिये यह कॉंटेक्स होते हैं अब बात करते हैं दोस्तों इस न्यू बटन इसकेन QR कोड यहां से आप क्लिक करते हो तो आप किसी का भी QR कोड जो है इसकेन कर सकते हो उसके बाद में डिस्पले QR कोड इस पर क्लिक करके आप अपना QR कोड यहां से देख सकते हो च्छे है तो सेंड फीडबेक अगर आप गूगल पर को कोई फीडबेक भेजना चाहते हो तो इस पर क्लिक करके आप आप अपने अकाऊंट में जा सकते हो तो दोस्तों setting में आप लोगों को last time बताऊँगा उससे पहले में आप लोगों को new button के बारे बता देता हूँ तो दोस्तों simply जो मैं new button पे click करता हूँ क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा तर जो सारे काम होते हैं वो आपके new button से ही होते हैं तो दोस्तों यहाँ पर में न्यू बटन पर क्लिए कर लेता हूँ न्यू बटन पर आप जैसे क्लिए करते हो तो आप लोगों को सबसे पहले दिखाए देगा Mobile Recharge, Bill Payments, Bank Transfer, Phone Number, UPI ID QR तो दोस्तों यह इसकी Main Services आप यहाँ पर देख सकते हो जो की Highlighted है यहाँ से आप Mobile Recharge कर सकते हो ठीक है इसके उपर टैप करोगे टैप करने के बाद में आपको आपके Mobile Number डालने फिर Operator आपको चूज करना है उसके बाद में यहाँ से आप रिचाज कर सकते हो तो इसके उपर भी मैंने वीडियो बनाए है वो भी आप जो देख सकते हो डिस्क्र पेमेंट कर सकते हो तो यह हो गया इसका दूसरा Option Bank Transfer अब जो एक सब्क्राइबर ने कमेंट करके पूछा था कि एक बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में पैसे कैसे भेजे तो दोस्त आप जो है इस बैंक ट्रांसफर के जरें भेज सकते हो इसके बाद में निकल के आएगा आप जो है कंफर्म कर लीजीगा उसके बाद में जो है आप उसे पैसे भेज़े तो इस तरीके से यहां से आप जो है पैसे भेज सकते हो यह पैसा आपके बैंक बैंक आचैज कर रेकिंगे अगी थो पूछा जाता या कि अप किस पैसे काणश कार ना साथिते हो औरसांगे वाले को उसके पैसे सकते हो राइकाँ चुप आप और एम है किसी फ्रेंड को जो है कूगल पे पैसे बहुसकिश कुछ तो दोस्तो उसके लिए simply आपको क्या करना होगा इसके उपर क्लिक कीजिए, क्लिकने के बाद में यहाँ पे अपने number डाले, जो भी आपका friend जिसने भी Google Pay account बना रखाओगा उसको verify कीजिए, अगर उसने Google Pay account बना रखाओगा तो उसको आप पैसे वगेरा भेज सकते हो, और mostly ह हम जितने भी scratch card बेगरा यूज करते हैं और जो transaction करते हैं जैसे के डेड़ सो वाला scratch card है तो इसी के तुरू हम जो करते हैं, last में आपका बस्ता है UPI ID और QR, इसके उपर क्लिक करके आप जो है UPI ID के तुरू payment कर सकते हो, या फिर QR code को scan करके payment कर सकते हो, तो दोस्तों यह तो ह होगे इसके उपर वाले options या उपर वाली service उसके जस नीचे आप देखिए suggested businesses दिखाए दे रहे होंगे, तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखो के तो आपको जो है बहुत सारी services दिखाए देंगी, यहाँ पी देखिए boda phone prepared, red bus, go ibibo और बाकी से भी services आप लोगों को यह पर दिख जाएगी, mi.com, foodpanda और यहाँ पर more पर कलिक करते हो तो आपको बहुत सारी services देखने को मिल जाएगी, देखिए दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी services देखने को मिल जाएगी, जितनी भी services को आप यहाँ पर देख रहे हो, इन सबी का जो है आप यहाँ से payment कर सकते हो, तो दोस्तों यहाँ पर जितनी भी services देख रहे हो, उन services का यहाँ पर payment कर सकते हो, उसके जस नीचे आपको आपके Google context वगरा दिखाई देंगे, तो दोस्तों यह मैंने आप लोगों को बता दिया, यहाँ पर यह हर एक बटन जो है किस काम में आता है, और कैसे जो आपको इस से payment लेना हो, तो आप जो से अपनी UPA ID भेज भी सकते हो, उसके जस नीचे आपको आपका mobile number दिखाए देगा, आपकी Gmail ID आपको दिखाए देगी, आपने जो bank account लिंक कर रखा होगा, जिसको primary कर रखा हो, bank account आपको दिखाए देगा, आपकी language यहाँ पर दिखाए देगी, आ आप जो है अपनी Google PIN को चूज करके रखे, ताकि जब भी जो है आप अपनी Google PIN को डाल करके लोगिन कर सके, उसके नीचे है logout, तो यहाँ से आप logout कर सकते हो, close account तो अपना close account भी यहाँ से आप कर सकते हो, बंद करना चाते हो, उसके नीचे आता है help, feedback और बाकी सभी सब्सक्राइब कर लिए उनकी सारी डिटल में अपलोड करता रहता हूं और यहां पर मैंने इस वीडियो में बता भी दिया है कि आपको जो इसे कैसे यूज करना यहीं पर दोस्तों में अच्छे से आप लोगों बता दिया है कि कहां से क्या चीज होती है न्यू बटन पर जा पेमेंट्स वगेदा बेंक ट्रांसफर । यहें कि अच् सिर्टी फो है इस अब पेमेंट्स और यहां में स songs बूस्ति पूस्तों मेंज都 कोने अच्छे सब और थंतर उसक्ति है वह में जो यहां पर कर सकते है तो सब्स हो की बार याई simply आप जो है new button पर click करके यहां पर bill payments पर आ सकते हो तो दोस्तों मैंने आप लोगों को इस पूरे application को कैसे यूज करना इसके बाएं में बता दिया हुमिद करता ओं आप लोगों के वीडियो पसद आयोगा तो बस दोस्तों फुलाल जो गसे इतना ही झाल झाल